हेलो फ्रेंड्स, वेलकम, स्वागत है आपका अपने इस चैनल IGNOU GUIDANCE में। मैं आरती। चलिए आज का जो वीडियो है वो ले लेते हैं BPSC-133 का। ठीक है, आपके एग्जाम्स जो है वो करीब है, लेकिन फिर भी ठीक है, अभी एट डेज का टाइम है और यूनिट ज़्यादा है इसमें। आ, ये जो BPSC-133 है ये है तुलनात्मक शासन और राजनीति, पॉलिटिकल साइंस। ओके, अगर इसमें हम यूनिट की बात करते हैं तो इसमें यूनिट फाइव है, ठीक है ना। फर्स्ट यूनिट जो है वो आपका पड़ जाता है परिचय, जो आज हम लेंगे, और आज हम यहाँ पे दो यूनिट लेंगे, फाइव ब्लॉक इसमें है, ठीक है। तुलनात्मक विश्लेषण, प्रकृति क्षेत्र उपयोगिता, तुलनात्मक राजनीति विश्लेषण की विधियाँ, इसमें आज हम इसे फिनिश करेंगे, एक ही वीडियो में लेंगे, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट जो यूनिट हो जाएगी वो थ्री होगी और ब्लॉक हमारा सेकंड हो जाएगा, ठीक है। तो फाइव इसमें ब्लॉक आपके हैं। तो चलिए फिर शुरू कर देते हैं। <clears throat> सॉरी, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, ठीक है ना, और साथ ही साथ में क्या करना है, हमारे ग्रुप से जुड़ जाइए। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जो है दिया हुआ है, ठीक है ना, लिंक मिल जाएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नहीं, अब थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं कि आखिर तुलनात्मक राजनीति, तुलनात्मक सरकार, तुलनात्मक राजनीति है क्या, ठीक है ना। तो देखिए, राजनीति विज्ञान के उप क्षेत्रों में से एक है तुलनात्मक सरकार और राजनीति, ठीक है। ये राजनीति विज्ञान का एक सब सब्जेक्ट है, सब आप क्षेत्र कह सकते हैं। समय के साथ तुलनात्मक राजनीति का स्वरूप और दायरा बदला है, और एक राजनीतिक वैज्ञानिक ने कहा है कि तुलनात्मक राजनीति तुलनात्मक पद्धति को ध्यान में रखकर अध्ययन करती है, और तुलनात्मक अध्ययन देशों, राज्यों, समाजों और राजनीतिक प्रणालियों के भीतर होने वाली सभी राजनीतिक धाराओं का अध्ययन करता है। तो तुलनात्मक राजनीति जो होती है उसमें क्या अध्ययन किया जाता है, तो एक देश के अंदर, एक राज्य के अंदर, एक समाज के अंदर जो भी राजनीतिक प्रणालियां होती हैं उनके भीतर होने वाली जितनी भी राजनीतिक धाराएं होती हैं उन सभी का अध्ययन तुलनात्मक राजनीति में किया जाता है। एक तरह से कंपेयरिंग की जाती है, तुलना की जाती है। तो देशों और राज्यों के बीच राजनीतिक परिघटना का अध्ययन राजनीतिक विज्ञान एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंध का एक अन्य उपक्षेत्र है, और तुलनात्मक राजनीति और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के बीच का अंतर दो प्रसिद्ध पुस्तकों के शीर्षक से साफ झलकता है। जोसेफ ला पालोम्बरा की पॉलिटिक्स विद इन नेशंस और हेंस मोरगुट की पॉलिटिक्स अमंग नेशंस। हालांकि इस पाठ्यक्रम में, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ हम इतना जानना चाह रहे हैं, हम आप, आपको बताने का मेरा मतलब ये है कि तुलनात्मक राजनीति है क्या, जिसको थोड़ा सा देख लेते हैं। तुलनात्मक अध्ययन के विशेषज्ञों का मानना है कि तुलना मानक विचार के लिए मौलिक है, तुलना करना, ठीक है ना, कंपेयरिंग करना ना, और किसी भी चीज की व्याख्या उसकी तुलना किए बिना मुश्किल है। तो तुलना के सिद्धांतों से बचना मुश्किल है, और अन्य समाज, राजनीतिक कार्यकर्ता, संरचना, संस्था या विचारों के साथ तुलना करना, ठीक है ना। तो ये हम क्या पढ़ेंगे, एक तरह से तुलनात्मक राजनीति में जो भी समाज हो, राज्य हो, देश हो, जो भी राजनीतिक प्रणालियाँ होती हैं, धाराएँ होती हैं राजनीति की, उन सभी का यहाँ पे अध्ययन करेंगे, ठीक है ना। तो तुलनात्मक राजनीति में जो उनकी अवधारणाएँ हैं, उनकी सिद्धांत जो है, उनको यहाँ पर हम पढ़ेंगे। तो चलिए फिर हम शुरू कर देते हैं और ले लेते हैं यहाँ पे ब्लॉक वन और यूनिट वन ले लेते हैं, ठीक है। ओके, यूनिट वन में इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है, क्योंकि हम सिर्फ फोकस करेंगे वेरी इंपॉर्टेंट का, कि हमारा जो टॉपिक है वो है तुलनात्मक विश्लेषण प्रकृति क्षेत्र उपयोगिता। तो ये प्रकृति क्षेत्र उपयोगिता तो वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे हम छोड़ ही नहीं सकते हैं, ठीक है ना। तो राजनीति का तुलनात्मक अध्ययन प्रकृति और विषय क्षेत्र के अंतर्गत ये हमें पढ़ने पढ़ना है। तुलनात्मक राजनीति और तुलनात्मक सरकार, ये क्या चीजें होती हैं, क्या दोनों अलग-अलग हैं, इस पे भी हम नजर डालेंगे, फोकस करेंगे, ठीक है ना। और यहाँ पर थोड़ा सा देखेंगे उन्नीस सौ सत्तर का दशक और विकासवाद की चुनौतियाँ, ठीक है, राइट। और बीसवीं सदी का अंतः वैश्वीकरण और उभरती प्रवृत्तियाँ और संभावनाएँ, ठीक है ना। तो चलिए फिर देख लेते हैं यहाँ पर और कुछ है क्या यहाँ पे। और तो कहने के लिए तो बहुत कुछ है, आपको तो सभी कुछ पढ़ना है क्योंकि आपको एग्जाम देना है, पेपर पढ़ आ, देना है, तो आपको तो सभी कुछ का बिल्कुल ए टू जेड तैयार होके जाना है। लेकिन हमारी कोशिश होती है कि ए टू जेड कराने के चक्कर में जब टाइम कम होता है ना, उस कम टाइम में ए टू जेड नहीं हो सकता है, उस कम टाइम में सिर्फ इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी कोशिश होती है कि इंपॉर्टेंट कराना, ठीक है ना। तो उद्देश्य देख लेते हैं। देखिए अक्सर क्या होता है कि जाने अनजाने आप जो तुलना होती है हम अपने दूसरों से करते हैं और या फिर दूसरों की तुलना अपने से कर लेते हैं, ठीक है ना। तो दूसरे क्या सोचते हैं, क्या करते हैं, कैसे जीते हैं, दूसरों के साथ तुलना और अपने चारों ओर की वस्तुओं की तुलना करना हमें दूसरों के व्यवहार के संदर्भ में अपने खुद के व्यवहार और गहराई को समझने में सक्षम बनाता है, ठीक है ना। कि जैसे तुलना का मतलब कि वो ये है, मैं ये हूँ, ठीक है, तो मैं वो क्यों नहीं बन सकता और वो मैं और वो जो है मैं क्यों नहीं बन सकता। तुलना ही होती है ना, कंपेयरिंग करना किसी भी चीज को लेकर के। तो इस प्रकार की तुलना की प्रक्रिया काफी हद तक हमारी निष्ठा को रूप देती है। और जनरली कंपेयरिंग जो होती है वो बुराई में नहीं अच्छाई में होती है, गरीबी में नहीं अमीरी में होती है कि वो मुझसे अमीर क्यों है, उसके पास सभी फैसिलिटीज क्यों है, मेरे पास क्यों नहीं है, ये कंपेयरिंग होती है, ये तुलना हो जाती है, है ना। तो तुलना की प्रक्रिया जो होती है निष्ठा का रूप देती है और इस प्रकार की तुलना की प्रक्रिया सामूहिक स्तर पर भी घटित होती है, ठीक है। और राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत राष्ट्रों के जो आर पार, ठीक है, क्योंकि व्यक्तिगत तो होता ही है तुलना, राजनीति में भी होता है, और जो राजनीतिक सॉरी जो राजनीति के क्षेत्र होते, चाहे अंतरराष्ट्रीय हो चाहे राष्ट्र हो, इनके आर पार भी विभिन्न राजनीतिक प्रणालियाँ होती हैं, संस्थाएँ होती हैं, प्रक्रियाएँ होती हैं, गतिविधियाँ होती हैं, और आज इनके बीच में तुलनाओं में क्या होता है, इनके बीच की इनके बीच में तुलना होती है, ठीक है ना। तो इसमें ये बताया गया है कि राजनीति के तुलनात्मक अध्ययन के बारे में सैद्धांतिक और विधि तांत्रिक दृष्टि जानकारी प्राप्त करेंगे हम, ठीक है। और तुलनात्मक अध्ययन के प्रधान पहलू प्रकृति, विषय, क्षेत्र, उपयोगिता देखेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं कि आखिर जो तुलनात्मक पद्धति है, तुलनात्मक अध्ययन है, वो है क्या। क्योंकि अगर हम डायरेक्टली बता देंगे तो आपके समझ में नहीं आएगा। जो मैंने ऊपर आपको दो या चार मिनट का वीडियो बताया तो उसमें आपके समझ में आ गया होगा कि तुलना क्या होती है। और निजी जीवन से संबंधित तो तुलना होती है, लेकिन राजनीति में तुलना क्या होती है, तो हमने आपको बताया कि एक देश, एक राज्य, एक क्षेत्र विशेष में, ठीक है ना, जो राजनीतिक धाराएं होती है, राजनीतिक प्रणालियां होती हैं, ठीक है ना, चाहे वो संरचना हो, चाहे वो किसी भी चीज में हो, तो उनके बीच में तुलना करना, उनके बीच में कार्य निष्पादन करना। तो राजनीति के तुलनात्मक अध्ययन का संबंध राजनीतिक परिघटनाओं की तुलना से है। यानी तुलना राजनीति का मूल उद्देश्य विश्व के देशों के बीच मुख्य राजनीतिक समानताओं और विभिन्नताओं को सम्मिलित करना होता है। तो तुलना का मतलब यहाँ पे हो जाता है कि जो राजनीति का मेन उद्देश्य हो जाता है, विश्व के जितने भी देश हैं उनके बीच में जो भी राजनीति में समानताएं हैं या फिर चाहे जो भी विभिन्नताएं हो यानी असमानताएं हैं, उनको इसमें शामिल करना होता है। और इस बल पर जोर दिया जाता है, ठीक है ना, कि विभिन्न प्रकार, किस प्रकार विभिन्न समाज दूसरों के साथ तुलना के माध्यम से विभिन्न समस्याओं का समाधान करते हैं। यानी यहाँ पे कंपेयरिंग अच्छाई बुराई भी नहीं है, <clears throat> यहाँ पे कंपेयरिंग ये है कि अगर हमारा समाज है और एक दूसरा समाज है, हमारे समाज में कुछ यदि प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम को दूसरे समाज की कंपेयरिंग करके, दूसरे समाज की तुलना करके कैसे ठीक किया जा सकता है, ठीक है ना। तो यद्यप तुलनात्मक पद्धतियां और तुलनाओं की विधियां अन्य विषयों में भी व्यापक रूप से प्रयोग की जाती हैं, मनोविज्ञान में भी, समाजशास्त्र में भी, अर्थशास्त्र में भी, सभी में जो है तुलनात्मक पद्धतियां उपयोग की जाती हैं। और तुलनात्मक राजनीति का मुख्य तत्व क्या होता है, उसकी विषय वस्तु, शब्दावली, परिप्रेक्ष्य, अवधारणाएं। इतना समझ लीजिए। तुलनात्मक राजनीति में यदि आप एक इसकी डिफिनीशन देंगे तो उसमें आपका विषय वस्तु, जो शब्दावली होती है, जो परिप्रेक्ष्य अवधारणाएं होती हैं, इंपॉर्टेंट होती हैं, और तुलनात्मक राजनीति के दोनों प्रकार से उसकी विशेषता प्रदान करता है, ठीक है, तुलनात्मक राजनीति को। तो एक पद्धति के रूप में भी तुलनात्मक राजनीति के अध्ययन को एक उपक्षेत्र के रूप में जाना जाता है, जो हम ऊपर भी पढ़ के आ चुके हैं। तो तुलनात्मक राजनीति की प्रकृति और विषय क्षेत्र का ऐतिहासिक दृष्टि निर्धारण विषय वस्तु, शब्दावली और राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में परिवर्तनों द्वारा हुआ है। राजनीतिक परिप्रेक्ष्य मतलब राजनीतिक के संदर्भ में। अब ये समझने के लिए कि परिवर्तन कहाँ, क्यों, कैसे हुए हैं, तो हमें ये देखना होगा कि एक निश्चित ऐतिहासिक काल में, ठीक है, अध्ययन का केंद्र क्या है, अध्ययन के लिए किन उपकरणों का उपयोग किया गया है, किन भाषाओं का, किन अवधारणाओं का प्रयोग हो रहा है, अन्वेषण का प्रेषण स्थल क्या है, परिप्रेक्ष्य और उद्देश्य क्या है। यानी कि जब हम देखते हैं कि परिवर्तन कहाँ, क्यों, कैसे हुए हैं, तो परिवर्तन को देखने के पहले हमें यह देखना होता है कि वो ऐतिहासिक काल क्या है, वो समय क्या है। फिर जहाँ पे वो तुलनात्मक राजनीति यानी तुलनात्मक पद्धति अपनाई जाती है तो उस अध्ययन का नाम क्या है, केंद्र का है, मतलब जहाँ पे वो अनुसंधान एक तुलनात्मक पद्धति को यूज किया जाता है। फिर उसको जब यूज करने के लिए जब हम अध्ययन करते हैं, स्टडी करते हैं, तो किन उपकरणों की जरूरत होती है, ठीक है ना। फिर किन भाषाओं का यूज वहाँ पे किया जाता है, जो अवधारणाएँ होती हैं उसका प्रयोग हो रहा है, और अन्वेषण यानी कि जो खोज होते हैं उनका प्रेषण स्थल यानी उनका स्थल कहाँ पे है, और जो परिप्रेक्ष्य होते हैं उनके उद्देश्य क्या है। तो तुलनात्मक राजनीति के विकास के तरीके इस विकास को अनुप्राणित करने वाली निरंतरताओं और विभिन्नताओं जिनकी तरीकों से विशिष्ट, ठीक है ना, उसका उद्देश्य क्या है। अब आगे यहाँ पर देख लेते हैं कि तुलना राजनीति का तुलनात्मक अध्ययन प्रकृति, विषय और क्षेत्र। अब देखिए तुलनात्मक पद्धति का प्रयोग सामान्य रूप से अन्य विषयों में भी किया जाता है, जैसे हम पढ़ चुके हैं अर्थशास्त्र में, समाजशास्त्र में, मनोविज्ञान में, सभी में किया जाता है, ठीक है ना। और तुलनात्मक राजनीति की विशिष्ट विषय वस्तु, भाषा और परिप्रेक्ष्य वो तथ्य हैं। यदि क्वेश्चन आता है कि तुलनात्मक तुलनात्मक राजनीति से क्या समझते हैं और इसकी विषय वस्तु, इसकी विषय वस्तु बताइए क्या है, ठीक है ना, या इसकी विशिष्ट विषय वस्तु क्या है, तो भाषा और परिप्रेक्ष्य है, ठीक है ना। विषय वस्तु क्या हो जाएगा, भाषा और परिप्रेक्ष्य। तो भाषा और परिप्रेक्ष्य जो है वो तत्व कहलाते हैं जो उसे उन अन्य विषयों से स्पष्टतः अलग करते हैं। दूसरे विषयों से अलग करने के लिए दो तत्व यहाँ पे शामिल है, एक भाषा और परिप्रेक्ष्य हो गया, और जो तुलनात्मक पद्धतियों का उपयोग करते हैं। तो ऐसी स्थिति में वे प्रश्न पूछा जा सकता है, ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्या तुलनात्मक राजनीति विश्लेषण का एक विशिष्ट क्षेत्र है या वह राजनीति के विस्तृत अध्ययन विषय में शामिल किया गया एक उप अध्ययन विषय है। अब देखिए मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं कि यहाँ पे ये आपका एक क्वेश्चन तैयार हो गया है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि तुलनात्मक राजनीतिक विश्लेषण का एक विशिष्ट क्षेत्र है या फिर राजनीतिक विज्ञान के विस्तृत अध्ययन विषय में शामिल किया गया एक उप विषय, उप अध्ययन विषय है, इसको विस्तार से समझाइए, संक्षिप्त में समझाइए। एक ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। या तुलनात्मक, क्या तुलनात्मक राजनीतिक विश्लेषण का एक विशिष्ट क्षेत्र है, एक ये क्वेश्चन सिर्फ यहाँ तक पूछा जा सकता है। और दूसरा क्वेश्चन जो है, राजनीति विज्ञान के विस्तृत अध्ययन विषय में शामिल किया गया एक उप अध्ययन विषय है तुलनात्मक राजनीति, इसको संक्षेप में या विस्तार में वर्णन किया। थ्री क्वेश्चन इसे देखिए यहाँ पे तैयार हो रहे हैं, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन तो तैयार हो गया। यहाँ पे क्या तैयार हो गया कि क्या तुलनात्मक राजनीति विश्लेषण का एक विशिष्ट क्षेत्र है। तो हमें यह याद रखना है कि विषय वस्तु के तीन पहलू होते हैं। अब तीन पहलू में क्या होते हैं हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, तीन पहलू यानी तीन तत्व।
तीन तत्व कौन कौन से हो गए हैं विषय वस्तु के? भाषा, शब्दावली और परिप्रेक्ष्य, ठीक है। तीन शब्द आपको अपने माइंड में फिट कर लेने हैं, भाषा, शब्दावली और परिप्रेक्ष्य। राजनीतिक विज्ञान के व्यापक अध्ययन विषय के अंतर्गत जब हम व्यापक अध्ययन विषय करते हैं तो तुलनात्मक राजनीति की विशिष्टता को वहां पे हम स्थापित करने के लिए अपर्याप्त है। मतलब इसके लिए हमें तुलनात्मक राज क्यों अपर्याप्त है, अब इसे समझिएगा कि जो राजनीति सॉरी तुलनात्मक राजनीति का जो विषय वस्तु है उसके तीन तत्व होते हैं, भाषा, शब्दावली और परिप्रेक्ष्य होते हैं। और जब राजनीति विज्ञान के अंतर्गत हमारा अध्ययन और ज्यादा हो जाता है, बड़ा हो जाता है, तो उसके अंतर्गत तुलनात्मक राजनीति की विशिष्टता यानी तुलनात्मक राजनीति को लागू करने के लिए यह पर्याप्त है, यानी कम है। क्या? भाषा, शब्दावली और परिप्रेक्ष्य। तो यहाँ पर तुलनात्मक क्यों क्यों कम है? क्योंकि तुलनात्मक राजनीति जो है वो राजनीति शास्त्र के विषय वस्तु और चिंताओं में भागीदार है। अब ये क्या हुआ, विषय वस्तु और चिंताओं चिंताओं में भागीदार, जैसे लोकतंत्र, संविधान, राजनीतिक दल, सामाजिक आंदोलन, ये सब राजनीति के अंतर्गत ही तो आते हैं, ठीक है ना। तो विषय वस्तु के चिंताओं में लोकतंत्र, संविधान, राजनीतिक दल और सामाजिक आंदोलन आ जाता है। तो इस प्रकार राजनीति विज्ञान के अध्ययन विषय के अंतर्गत तुलनात्मक राजनीति विश्लेषण की विशिष्टता निर्दिष्ट होती है और उसके द्वारा सचेत रूप से तुलनात्मक पद्धति के प्रयोग द्वारा उन प्रश्नों का उत्तर देने में जिनमें राजनीति विज्ञानियों की समान दिलचस्पी होती है। तो तुलनात्मक राजनीति का उप, जो उपयोग होता है वो राजनीति विज्ञान के सॉरी राजनीति विज्ञान के अंतर्गत यानी राजनीति विज्ञान के अध्ययन के विषय के अंतर्गत किया जाता है, राजनीति विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। और यहाँ पर जहां पर तुलनात्मक पद्धति का प्रयोग किया जाता है तो प्रयोग किस लिए किया जाता है, क्योंकि जो प्रश्न होते हैं उनको उत्तर देने में जो राजनीतिक वैज्ञानिक होते हैं वो यहाँ इसमें इंटरेस्ट लेते हैं। ये होता है तुलनात्मक राजनीति। तो यहाँ पे हमने पढ़ा तुलनात्मक राजनीति प्रकृति, विषय, क्षेत्र। अब यहाँ पे तुलनाएं ले लेते हैं, संबंधों की पहचान कैसे होती है तुलना में। जब एक एक चीज आप पढ़ेंगे तो टॉपिक आपका क्लियर होता जाएगा, ठीक है ना। तो तुलनात्मक राजनीति विश्लेषण के चरित्र और विषय क्षेत्र को परिभाषित करने में तुलनात्मक पद्धति पर कुछ विद्वानों का यह बल दिया जाना इस दृष्टि से कायम रखा गया है कि बाहरी देशों या विदेशों के अध्ययन के रूप में तुलनात्मक राजनीति से संबंधित लगातार गलतफहमियों को दूर किया जा सके। देखिए, हम शुरू में ही पढ़ चुके हैं कि तुलनात्मक राजनीति में चाहे वो देश हो, बाहर के देश हो, राज्य हो, समाज हो, संरचना हो, इन सभी का अध्ययन किया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे स्पष्ट रूप से कहा गया है कि बाहरी देशों या देशों के अध्ययन, विदेशों के अध्ययन के रूप में तुलनात्मक राजनीति से संबंध जो है वो लगातार जो भी गलतफहमियां होती हैं वो तुलनात्मक राजनीति से संबंधित होती हैं, ठीक है ना। तो उनको दूर करने में एक यहाँ पे योगदान है तुलनात्मक राजनीति राजनीति का, ठीक है।
और इस प्रकार की व्याख्या के अंदर यदि आप अपने से अलग किसी अन्य देश का अध्ययन कर रहे हो, यानी एक अमेरिकन ब्राजील की राजनीति का अध्ययन कर रहे हो या फिर एक भारतीय श्रीलंका की राजनीति का अध्ययन कर रहा हो, ठीक है ना, तो आपको एक तुलनावादी कहा जाएगा। क्यों? क्योंकि आप एक भारतीय हैं और आप एक श्रीलंका की राजनीति का अध्ययन कर रहे हैं, तो आपको भारतीय राजनीति के बारे में पता है और आप राजनीतिक वैज्ञानिक होंगे, राजनीतिक होंगे तभी आप तुलना कर पाएंगे। तो ये क्या हुआ, एक कंपेयरिंग हुआ ना। आप एक अमेरिकन हैं और आप ब्राजील की राजनीति का अध्ययन कर रहे हैं, तो अमेरिकन राजनीति के बारे में आपको अच्छा खासा नॉलेज है। अब आप जो है ब्राजील की राजनीति का अध्ययन कर रहे हैं, तो ये कंपेयरिंग हो जाता है। तो दो देशों के बीच की तुलना हो जाती है राजनीति की, ठीक है ना। तो ये तुलनावादी कहा जाता है। और इस और इस गलतफहमी का अर्थ केवल व्यक्तिगत राष्ट्रों के बारे में सूचना एकत्रित करना होता है, जिसमें तुलना थोड़ी ही मात्रा में अधिक से अधिक अंतर्निहित होती है। तो जो तुलना होती है वो बहुत कम मात्रा में होती है, ठीक है ना। सिर्फ और सिर्फ व्यक्तियों के राष्ट्र के बारे में सूचना वहां पे इकट्ठा की जाती है। तो अधिकांश तुलनावादी ये तर्क देते हैं कि तुलनात्मक राजनीति की विशेषता उसके द्वारा दो या अधिक राष्ट्रों के अध्ययन के तुलनाओं में से एक सचेत और व्यवस्थित प्रयोग में हो। इसका उद्देश्य विश्लेषण उद्देश्य सॉरी इसका उद्देश्य विश्लेषण की जा रही निश्चित परिघटनाओं के संबंध में उनके बीच विभिन्नताओं और समानताओं की पहचान करना और उनकी व्याख्या करना है। तो बहुत से तुलनावादी ये मानते हैं कि जब दो राष्ट्रों के बीच अध्ययन किया जाता है, यानी अध्ययन के लिए जब तुलना किया जाता है, तो जो तुलना किया जाता है उसका मेन जो का अंतर, मतलब मेन जो काम होता है वो विभिन्नताएं और समानताओं की पहचान करने के लिए किया जाता है, ठीक है ना। तो एक लंबे समय तक तुलनात्मक राजनीति मात्र समानताओं और विभिन्नताओं को खोजती नजर आई और उसने राजनीतिक परिघटनाओं का वर्गीकरण करने, विभाजित करने और ध्रुवित करने की ओर संचालित किया। तो बहुत लंबा समय गुजर गया जब तुलनात्मक राजनीति सिर्फ समानताओं और विभिन्नताओं में ही अंतर खोजती रह गई, यानी तुलना करती रह गई। लेकिन आगे चल के, ठीक है ना, उसमें परिवर्तन आए और उसने आगे अपने इसको बढ़ाया, अपने दायरे को बढ़ाया और उसने परिघटनाओं का वर्गीकरण, विभाजित और ध्रुवीकरने, ध्रुवित होने, ध्रुवित करने की राजनीति पर भी काम करना शुरू कर दिया। तो तुलनात्मक राजनीति विश्लेषण केवल समानताओं और विभिन्नताओं की पहचान करना नहीं है। अनेक विद्वानों का मानना है कि तुलनाओं के प्रयोग का उद्देश्य समानताओं और विभिन्नताओं अथवा तुलना और विषमता उपागम के पार जाते हुए, तो सिर्फ समानता और विभिन्नताओं, दो वर्ड याद रखिएगा, समानता और विभिन्नता, सिर्फ इनका तुलना करना ही काम नहीं रह जाता है यहाँ पे, ठीक है ना। और भी बहुत सारे क्षेत्र हैं जो तुलनात्मक राजनीति में तुलना के लिए रखे गए हैं, राइट। अब और देख लेते हैं तुलनात्मक राजनीति और तुलनात्मक सरकार, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए बन सकता है, ठीक है ना, कि तुलनात्मक राजनीति और तुलनात्मक सरकार क्या है। हो सकता है इसमें अंतर भी दिया हुआ हो, तो अंतर के रूप में पूछ सकता है कि तुलनात्मक राजनीति तुलनात्मक सरकार से आप क्या समझते हैं, अंतर स्पष्ट करिए। तो चलिए देख लेते हैं। अब ये जो धारणा, अक्सर एक धारणा होती है और उसका सामना करना पड़ता है कि तुलनात्मक राजनीति का संबंध सरकारों के अध्ययन से है।
राजनीति में हम जो है सरकार का अध्ययन करते हैं, सरकार के बारे में पढ़ते हैं, लोकतंत्र के बारे में पढ़ते हैं, लेकिन हमने शुरू में आपको बताया कि तुलनात्मक राजनीति में विभिन्नताओं और समानताओं का अध्ययन किया जाता है, जो एक देश, राज्य किसी का भी वो हो सकता है, ठीक है ना। तो तुलनात्मक सरकार से भिन्न है जो, ठीक है। अब जब दोनों ही शब्द अलग हो गए, तुलनात्मक राजनीति हो गई और तुलनात्मक सरकार, तो तुलनात्मक राजनीति का संबंध जो है सरकारों के अध्ययन से है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तुलनात्मक सरकार जो है तुलनात्मक राजनीति से भिन्न है और जिसका क्षेत्र सरकारों के तुलनात्मक अध्ययन तक सीमित है। तुलनात्मक सरकार, तो तुलनात्मक सरकार का क्षेत्र कहाँ तक सीमित है? सरकारों के तुलनात्मक अध्ययन तक। तुलनात्मक अध्ययन में आप विभिन्नताएं, समानताएं, देश विदेश समाज सभी का कर सकते हैं, लेकिन जब तुलनात्मक सरकार आ जाती है तो तुलनात्मक सरकार में सिर्फ अब क्षेत्र आपका होगा सरकार का होगा, तो जिसका क्षेत्र सरकारों का, यानी आप तुलना करेंगे तो सरकारों की करेंगे, ठीक है ना। तो सरकारों के तुलनात्मक अध्ययन तक ही सीमित होता है, इसका दायरा सिर्फ सरकार तक का है। तो तुलनात्मक राजनीति का संबंध सभी प्रकार की राजनीतिक गतिविधियों के अध्ययन से है। तो पहला अंतर हमें मिल गया कि तुलनात्मक सरकार में जो क्षेत्र होता है वो सरकारों के तुलनात्मक अध्ययन तक सीमित होता है और तुलनात्मक राजनीति का संबंध सभी प्रकार की राजनीतिक गतिविधियों से होता है, गतिविधियों के अध्ययन से है, ठीक है। ओके, सरकारी और गैर सरकारी भी, यानी कि चाहे वो सरकारी हो चाहे वो गैर सरकारी हो, तुलनात्मक राजनीति में अध्ययन किया जाता है, ठीक है। अब तुलनात्मक राजनीति के क्षेत्र की एक सर्वसम्मिलित प्रकृति है और तुलनात्मक राजनीति के विशेषज्ञ वह सब कुछ जो राजनीतिक है, यानी एक तुलनात्मक जो राजनीति होता है तो उसका एक क्षेत्र होता है, एक प्रकृति होती है, वही तो हम पढ़ ही रहे हैं। क्षेत्र प्रकृति होता है, विषय होता है, ठीक है ना, विशेषज्ञ होते हैं और इसके अध्ययन के रूप में देखते हैं तुलनात्मक राजनीति को। और तुलनात्मक राजनीति की इससे लघुता संकल्पना इसके क्षेत्र के अंतर्गत अध्ययन से संबंधित चयन और अपवर्जन के मापदंड को धुंधला कर देती है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर तुलनात्मक सरकार जो है उससे तुलनात्मक राजनीति बिल्कुल अलग है। तुलनात्मक अध्ययन, तुलनात्मक जो सरकार होती है सिर्फ सरकार के तुलनात्मक अध्ययन तक सीमित होती है, लेकिन तुलनात्मक राजनीति जो होती है उसका संबंध सभी प्रकार की राजनीतिक एक्टिविटी गतिविधियों से होता है। सभी तरह के अध्ययन इसके अंतर्गत किए जाते हैं, चाहे वो सरकारी हो चाहे वो गैर सरकारी हो। तुलनात्मक राजनीति के क्षेत्र में एक सर्वसम्मिलित प्रकृति है, मतलब उसका अपना प्रकृति अपना विषय है, ठीक है ना, और एक विशेषज्ञता होती है, यानी विशेषज्ञ होता है और जो अध्ययन के रूप में देखता है इसे, ठीक है। अब आगे थोड़ा सा देख लेते हैं कि तुलनात्मक राजनीति ने अपने आप को सरकारों और शासन प्रणालियों के प्रकार से संबंधित रखा है और पश्चिमी देशों के अध्ययन तक सीमित रखा है।
उपनिवेशीकरण की प्रक्रिया ने विशेष रूप से द्वितीय विश्व युद्ध के परिणाम स्वरूप नए राष्ट्रों के अध्ययन में रुचि उत्पन्न की और तुलना के संपूर्ण विस्तार के अंदर जिन इकाइयों के इसको लाया जा सकता था, उनकी संख्या और विविधता में वृद्धि के साथ साथ सभी इकाइयों में राजनीतिक परिघटनाओं, प्रक्रियाओं की व्याख्या करने वाले प्रतिमानों को सूत्रबद्ध करने का आग्रह जुड़ा। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या हुआ कि जो तुलनात्मक राजनीति है, उसने सरकार और शासन प्रणालियों से संबंधित अपने आप को, यानी एक संबंध रखा, यानी तुलनात्मक राजनीति में सरकार और शासन प्रणालियों का भी अध्ययन किया गया। पश्चिमी देशों में एक चीज उभर कर सामने आई कि जब भी उपनिवेशीकरण हुआ, जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, उसके बाद खास तौर पे नए राष्ट्रों के अध्ययन में रुचि ली गई किसमें? तुलनात्मक राजनीति में। और तुलना के संपूर्ण विस्तार, यानी कोई जो भी आप कोई भी इकाई ले लीजिए, कोई भी केस ले लीजिए, वो संपूर्ण विस्तार को तुलना की राजनीति से जोड़ दिया गया, ठीक है। और लगभग इसी समय अध्ययन के मामलों में वृद्धि और विविधता के साथ राजनीति के क्षेत्र में एक विस्तार हुआ, जिसने एक संपूर्ण प्रणाली के रूप में राजनीति के परीक्षण का प्रबंध किया। अब इसमें न केवल राज्य और उनकी संस्थाएँ, बल्कि व्यक्ति, सामाजिक समूहीकरण, राजनीतिक दल, हित समूह, सामाजिक आंदोलन इत्यादि भी शामिल किए गए। तो तुलनात्मक राजनीति में अब राज क्या क्या चीजें शामिल हो गई? अब देखिए वही है, दायरा बढ़ा, उसका क्षेत्र बढ़ा, तो क्षेत्र बढ़ने के साथ साथ में यहाँ पर अब राज्य और उसकी संस्थाएँ ही नहीं रह गई, बल्कि व्यक्ति, सामाजिक समूहीकरण, सामाजिक दल, राजनीतिक दल, सामाजिक आंदोलन सब भी कुछ यहाँ पर सामूहिक सॉरी शामिल किए गए। किसमें? तुलनात्मक राजनीति में, ठीक है ना। तो राजनीतिक प्रक्रियाओं की व्याख्या के लिए कुछ पहलुओं पर विशेष ध्यान दिया गया, जैसे राजनीति समाजीकरण, राजनीति संस्कृति के प्रतिरूप, हित अभिव्यक्ति की क्रियाविधि, सामूहिकरण, राजनीतिक भर्ती शैलियां, राजनीतिक प्रभोत्पादकता और राजनीतिक उदासीनता की सीमा। कुछ ऐसे वर्ग हैं, कुछ ऐसे पहलू भी हैं, कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर विशेष तौर पे ध्यान दिया गया। ये जो क्वेश्चन कोई पढ़ रही हूँ आंसर, ये आपका तुलनात्मक राजनीति, तुलनात्मक सरकार का तो है ही, लेकिन यहाँ से ये ये यहाँ से याद रखिएगा, इस वाले पैराग्राफ को आप किसमें यूज कर सकते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध के लिए यदि पूछता है तुलनात्मक राजनीति में, तो आप इसे आराम से लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो देख लेते हैं, इन व्यवस्थित अध्ययनों का निर्माण राष्ट्र निर्माण की चिंता के इर्द गिर्द किया जाता था, अर्थात एक जनता के लिए राजनीतिक सांस्कृतिक पहचान की उपलब्धि करना, राज्य निर्माण और राजनीति के लिए संस्थागत ढांचे और प्रक्रियाओं को उपलब्ध कराना, आधुनिकीकरण अर्थात विकास के पश्चात मार्ग की दिशा में परिवर्तन प्रक्रिया को परिवर्तित करना मेन काम रह गया था, ठीक है ना। तो विश्व राजनीति की जो विचारधारा थी वो नव स्वतंत्रता प्राप्त राष्ट्रों के लिए तथा पश्चिमी साम्राज्यवाद के अस्वीकृत इन राष्ट्रों की विशिष्ट पहचान को कायम रखने की चिंता थी, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि जो ऐसे राष्ट्र जो जिन्हें बाद में स्वतंत्रता प्राप्त हुई, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद स्वतंत्रता प्राप्त हुई, ठीक है ना, क्योंकि किसी और की साम्राज्यवाद, किसी और का साम्राज्य स्वीकार नहीं करना चाहते थे, तो अपनी पहचान को कायम रखना उनके लिए एक चिंता की बात हो गई थी, जो गुट निरपेक्ष आंदोलन उभर कर सामने आया था, ठीक है। और विकास के समाजवादी मार्ग के प्रति अधिकांश राष्ट्रों में सहानुभूति ने धीरे धीरे वैश्विक व्यापक स्तरीय तुलनाओं के उद्देश्यों के लिए अधिकांश आधुनिकीकरण प्रतिमानों को अप्रासंगिक बना दिया। तो ये आप द्वितीय विश्व युद्ध के अंतर्गत भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। तुलनात्मक राजनीति और तुलनात्मक सरकार में क्या अंतर है, ठीक है। ओके, अब हम यहाँ पे क्वेश्चन जैसे दिया कि तुलनात्मक सरकार किस प्रकार तुलनात्मक राजनीति से भिन्न है, तो आपको यही आंसर लिखने होंगे जो अभी आपको यहाँ पर देखिए मैं ये पढ़ा के आई हूँ, ठीक है ना। इसमें सिर्फ एक ही क्वेश्चन पूछा गया है। अब तुलनात्मक राजनीति एक ऐतिहासिक सिंहावलोकन। अब तुलनात्मक राजनीति तो राजनीति तुलनात्मक अध्ययन की उत्पत्ति हम नहीं देखेंगे, बस मैं इसलिए आपके लिए वीडियो कर देती हूँ इस तरह से कि आप चाहे तो इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है ना। आपके लिए कोई प्रॉब्लम ना हो यदि आप पढ़ना चाहें तो। मुझे जो इंपॉर्टेंट लगेगा मैं वो पढ़ाऊंगी। उन्नीसवीं सदी का अंत और बीसवीं सदी का प्रारंभ इंपॉर्टेंट है भी या नहीं भी, क्योंकि यहाँ पे उत्तम व्यवस्था आदर्श राष्ट्र से संबंधित यहाँ पे जो तुलनात्मक अध्ययन किया गया है तो ये इंपॉर्टेंट मुझे इतना नहीं लगता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे द्वितीय विश्व युद्ध और उसके पश्चात देख लेते हैं, ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो 1930 के दशक में विश्व की राजनीतिक और आर्थिक स्थिति में परिवर्तन हुए। 1917 में रूस में बोल्शेविक क्रांति ने विश्व में समाजवाद को उत्पीड़ितों की एक विचारधारा के रूप में पश्चिमी उदारवाद और पूंजीवाद के एक आलोचनात्मक विकल्प के रूप में उत्पन्न किया। यानी कि रूस में बोल्शेविक क्रांति ने एक समाजवाद को उत्पन्न किया और यहाँ पे पश्चिमी उदारवाद, पश्चिम में उदारवाद और पूंजीवाद है जो है आलोचनात्मक के रूप में उत्पन्न हुआ। तो द्वितीय विश्व युद्ध के अंत के साथ तक महत्वपूर्ण घटनाएं घट चुकी थी, जिनमें यूरोपीय वर्चस्व का पतन हुआ, विश्व राजनीति और अर्थव्यवस्था में संयुक्त राज्य अमेरिका का नए आधिपत्य के रूप में, ठीक है, नए आधिपत्य के रूप में उत्थान और मोर्चाबंदी हुई, ठीक है, जैसे शक्तिशाली अमेरिका माना जाने लगा यूएसए, और विश्व की विचारधारा की दृष्टि से दो गुटों में बंटवारा हो गया, पश्चिमी और पूर्वी में, यानी अर्थात पश्चिमी पूंजीवाद और पूर्वी समाजवाद। तो पश्चिमी क्या कहलाएगा? पूंजीवाद कहलाएगा, और पूर्वी क्या कहलाएगा? समाजवाद। तो दो गुट बन गए, समाजवाद और पूंजीवाद, ठीक है। ये द्वितीय विश्व युद्ध में क्वेश्चन पूछता है तो आपको ये लिखना पड़ेगा। और जब तक द्वितीय विश्व युद्ध का अंत हुआ, बाकी के विश्व के अधिकांश हिस्से ने अपने को यूरोपीय साम्राज्यवाद से मुक्त कर लिया था, ठीक है। और जब वो भी उपनिवेशीकरण की स्थिति आई तो इसके बाद विकास, आधुनिकीकरण, राष्ट्र निर्माण, राज्य निर्माण आदि ऐसे रूप है जो उभर कर सामने आए, आदि ऐसे विचार थे जो सामने आए, ठीक है। लोगों ने अपने राष्ट्र को आदि और अधिक ज्यादा विकसित करने का, विकास करने का उनका प्रयास किया। परंतु वैचारिक दृष्टि से नए राष्ट्र विकास के पश्चिमी पूंजीवाद मार्ग को अपनाने के लिए अब मजबूर नहीं थे। मतलब अब क्योंकि वो स्वतंत्र हो चुके थे तो उनके पास कोई मजबूरी नहीं थी कि पूंजीवाद को वो अपनाएं। और जहां एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के नए सत्ताधारी अभिजनों के बीच समाजवाद के अपने हिस्से के समर्थक थे, यानी एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका समाजवाद के समर्थक थे, वहीं नौ स्वतंत्रता प्राप्त देशों ने अपने शक्ति गुटों के निरपेक्ष रहते हुए अपने को उनसे दूर रखने का काम किया। और जो नौ स्वतंत्र प्राप्त, जो उस वक्त और राज्य थे, देश थे जिन्होंने स्वतंत्रता प्राप्त की थी, उन्होंने अपने आप को इस समाजवाद से दूर रहने का निर्णय लिया, ठीक है। और इनमें से अनेक देशों ने समाजवाद से मिलते जुलते विकास के अपने विशिष्ट मार्ग को विकसित किया जो समाज से मिलता जुलता था, जैसे कि तंजानिया में उजामा के मामले और भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था का मॉडल, तो और जो पूंजीवाद और समाजवाद का मिश्रण था। तो भारत भी था, उसने भी स्वतंत्रता पाई, वो भी विकास किया और उसने भी अपने आप को समाजवाद से दूर रखा और उसने अपना एक नया मॉडल विकसित किया, मिश्रित अर्थव्यवस्था का मॉडल, ठीक है, जो पूंजीवाद और समाजवाद का मिश्रण कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखने होगा कि 1940 के दशक तक सरकारों का तुलनात्मक अध्ययन प्रधान रूप से संस्थाएँ, उन्हें नियमित करने वाले कानूनी सैद्धांतिक जो सिद्धांत होते थे उनके बीच में, उनकी कार्यशैली के बीच में अध्ययन होता था 1940 के दशक तक, ठीक है ना, राइट। लेकिन 1950 के दशक के मध्य संस्था, संस्थात्मक उपागम की सशक्त समालोचना की उत्पत्ति हुई और इस समालोचना की जड़ें व्यवहारवाद में थी, यानी व्यवहारवाद का यहाँ पे उदय हुआ और एक राजनीतिक विषय के रूप में आंदोलन हुआ और जिसका उद्देश्य विश्व को वैज्ञानिक कठोरता उपलब्ध कराना था और राजनीति के एक विज्ञान को विकसित करना था और व्यवहारवादी आंदोलन के नाम से प्रसिद्ध हुआ ये, ठीक है। और इसकी दिलचस्पी अन्वेषण को यानी खोज को विकसित करना था, राइट, ठीक है ना। और जो भी मूल तटस्थ गैर आदेशात्मक और वस्तुनिष्ठ टिप्पणियां व्याख्याएँ उपलब्ध कराई जा सके। तो यहाँ पे हमने देखा कि उन्होंने द्वितीय विश्व के युद्ध के बाद राजनीति में भी बहुत सारे देश में तो परिवर्तन आए ही आए, जो विकास हुआ, लेकिन राजनीति में भी यहाँ पे बहुत सारे परिवर्तन आए, ठीक है ना। और जो एक राजनीति में राजनीति को राजनीति को एक विज्ञान के रूप में विकसित किया गया, उसको एक नाम दिया गया, वो जो आंदोलन चलाया गया था वो व्यवहारवादी आंदोलन कहलाया, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम ये देख सकते हैं कि राजनीति, लोग राजनीतिक दृष्टि से व्यवहार क्यों करते हैं। व्यवहारवादी जो आंदोलन था उनका ये कहना था कि लोग राजनीतिक दृष्टि से व्यवहार क्यों करते हैं, जैसा कि वे करते हैं, और क्या उनके परिणाम स्वरूप राजनीतिक प्रक्रियाएँ प्रणालियाँ वैसे काम करती हैं। यानी लोग राजनीति के व्यवहार से, राजनीति की दृष्टि से, राजनीति के नजरिए से काम करते हैं। तो जो राजनीति के नजरिए से जब वो काम करते हैं तो क्या जो राजनीतिक प्रणालियाँ और प्रक्रियाएँ हैं क्या वो उसी हिसाब से काम करती हैं जैसा वो करते हैं, और वे करती हैं प्रश्नों के उत्तर की खोज, यानी जो वो प्रश्न के उत्तर की खोज जो करते हैं क्या उन्हें वो उत्तर मिल पाता है उसमें या नहीं मिल पाता है, ये व्यवहारवादियों का क्वेश्चन था, ठीक है ना। तो लोगों के व्यवहारों में विभिन्नताओं और राजनीतिक प्रक्रियाओं और राजनीतिक प्रणालियों के लिए उनके निहितार्थों के संबंध में क्यों प्रश्नों के संस्थाओं के कानूनी औपचारिक पहलुओं से तुलनात्मक अध्ययन का केंद्र बिंदु को बल मिला, तो क्यों यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना, क्यों क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे थोड़ा सा और देख लेते हैं कि जो इंपॉर्टेंट होगा यहाँ पे वही मैं आपको पढ़ाऊँगी ताकि आप उसको अच्छे से लिख सकें, ठीक है ना। अब यहाँ से ले लेते हैं। एक भौगोलिक प्रदेश, भौगोलिक या प्रादेशिक दृष्टि से मामलों के विस्तार के साथ स्वयं राजनीति के बोध का भी विस्तार हुआ और विशेष रूप से उसकी अस्वीकृत द्वारा, जिसे उस समय औपचारिक राजनीतिक संस्थाओं के अध्ययन में परि पारंपरिक और संकीर्ण रूप से परिभाषित बलाघात के रूप में देखा गया था। मतलब कि लोगों ने जब अपने देश का विकास किया तो देश और, और प्रादेशिक भौगोलिक देश के विकास के साथ साथ में राजनीति में भी बहुत विस्तार हुआ। और उस समय जिन लोगों ने इसको मना कर दिया था, एक्सेप्ट नहीं किया था, स्वीकृत नहीं किया था, उस समय औपचारिक राजनीति के संस्था के अध्ययन में भी क्या है एक बलाघात। बलाघात का मतलब यहाँ पे हम क्या कह सकते हैं, एक बुरा बुरी चीज। बलाघात का मतलब थोड़ा सा समझिएगा इसको, बलाघात का मतलब क्या हो सकता है। तो मात्र विधिवादिता से भिन्न यथार्थवाद या व्यवहार में राजनीति पर बल राजनीति की धारणा का विस्तार किया गया। वेरी इंपॉर्टेंट है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की तुलनात्मक राजनीति आए या यथार्थवाद व्यवहारवाद से संबंधित राजनीति आए, व्यवहारवाद से संबंधित, आपको आंसर यही लिखना है, ठीक है ना। तो इसके विषय क्षेत्र में औपचारिक दृष्टि से कम मात्रा में संरचनाबद्ध अभिकरण व्यवहार और प्रक्रिया कार्यप्रणाली को यहाँ पे शामिल किया गया था, जैसे राजनीतिक दल, हित समूह, चुनाव, मतदान व्यवहार, मनोवृत्ति आज सभी को बाद में इसमें शामिल कर लिया गया, ठीक है ना। तो ये हमारा क्या हो गया, व्यवहारवाद और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो है नए राष्ट्रों के उदय के बाद तुलनात्मक राजनीति का किस तरह से विकास हुआ, ठीक है। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा देखेंगे, आ, इसे मैं ऐसे कर देती हूँ हल्के से ताकि आप इसे चाहते हो देख भी सकते हैं, ठीक है ना। पॉज करिए वीडियो को, अगर आपको लगता है आप पढ़ लीजिए, आप इसे कुछ और निकालना चाहते तो निकाल सकते हैं। व्यवहारवाद, ये देखिए, तो व्यवहारवादी क्रांति के समर्थक जो राजनीतिक विज्ञान में वैज्ञानिक कठोरता लाना चाहते थे, इस बात से निराश हुए कि ये विषय उस समय के सामाजिक और राजनीतिक उथल-पुथल के बारे में ना तो पूर्वानुमान कर पाया और ना ही अध्ययन कर पाया, ठीक है। और जो पर्यावरणी और नारीवाद आंदोलन था उसका युद्ध विरोधी परिप्रेक्ष्य भी यहाँ पे देखने को मिला। उनके द्वारा दो बलों के बीच सामंजस्य स्थापित करने के प्रयास किए गए थे। पहला, राजनीतिक विज्ञान को कठोर और अधिक प्रासंगिक बनाने के परिणाम स्वरूप उत्तर व्यवहारवादी आंदोलन हुआ। तो उत्तर व्यवहारवादी आंदोलन क्यों हुआ था? क्योंकि वो राजनीतिक विज्ञान को अधिक कठोर और प्रासंगिक बनाना चाहते थे, ठीक है ना, इसलिए उत्तरवादी उत्तर व्यवहारवादी आंदोलन हुआ था, ठीक है, ओके राइट। तो ये देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट आपके लिए थोड़ा सा ये हो सकता है। 1970 के बाद दशक की विकास की विकासवाद की चुनौतियां, इसे आप देख लीजिएगा, ठीक है। पॉज करिए वीडियो को एंड इससे यदि आपके पास पीडीएफ नहीं है तो कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, ठीक है, राइट। हम्म।
चलिए अब हम जो इम्पोर्टेंट है सिर्फ वही लेंगे। यहाँ पे उन्नीस दशक का, 1980 का दशक है राज्य की वापसी, ठीक है ना। यहाँ पे एक्चुअली क्या हुआ, एक लाइन में देख लेते, दो लाइन में, कि 1970 के दशक के अंत और 1980 के दशक के प्रारंभिक काल के दौरान विकासवाद के विरुद्ध तीखी प्रतिक्रिया को देखते हुए तुलनात्मक राजनीति के क्षेत्र में अनेक सिद्धांतों और विषय वस्तुओं का उदय हुआ। अब और भी विषय वस्तुएं बन गई तुलनात्मक राजनीति की, ठीक है, और जिनमें नौकरशाही सत्तावाद, परिवर्तन की देशज अवधारणाएं, लोकतंत्र की दिशा में परिवर्तन और संरचनात्मक समायोजन की राजनीति, नव उदारवाद, निजीकरण शामिल कर लिए गए थे, ठीक है। तो जहां कुछ विद्वानों ने इन गतिविधियों को उस क्षेत्र की एकता को कमजोर बनाने और तोड़ने के रूप में देखा, उसी जिस प्रकार विकासवाद का प्रभुत्व हुआ था, वहीं दूसरों ने इसे स्वस्थ विविधता से जोड़ने और वैकल्पिक उपागमों में उपलब्ध करने के नए विषय क्षेत्रों का प्रतिपादन करने के रूप में देखा। तो जब तुलनात्मक राजनीति में कुछ और विषय वस्तुओं को शामिल कर लिया गया, नौकरशाही सत्तावाद, परिवर्तन की दिशा अवधारणाएं, लोकतंत्र की दिशा में परिवर्तन, ठीक है, नव उदारवाद, तो यहाँ पे दो खेमे हो गए। एक खेमा तो ऐसा हो गया कि कुछ विद्वानों ने इसको कहा कि ये तो एक जो भी उस क्षेत्र की एकता है, एक्टिविटी गतिविधि है, उसको कमजोर बना देगी, तोड़ देगी, ठीक है, जिस तरह से विकासवाद का प्रभुत्व हुआ था, ठीक है। और दूसरे जो आ, मतलब विद्वान थे, उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल सही है, जो जोड़ा गया है विषय क्षेत्र स्वस्थ विविधता को जोड़ने के लिए काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दो क्षेत्र बट गए थे। तो आलमंड, जिन्होंने 1950 के दशक के अंत तक में तर्क दिया कि राज्य की धारणा का स्थान राजनीतिक प्रणाली को मिलना चाहिए जो वैज्ञानिक अन्वेषण के अनुकूल नहीं थी। तो ये आपका यदि आता है 1980 के दशक के राज्य की वापसी, तो आप इसे लिख के और थोड़ा बढ़ा सकते हैं, मैं इसे कर देती हूँ तो आप देख लीजिएगा, ठीक है, ओके। तो इस फर्स्ट यूनिट में तो मेरे ख्याल से इतना काफी है। अब देखते हैं क्या कुछ और बचा है क्या। ओके, राजनीति का तुलनात्मक अध्ययन उपयोगिता, इस और तुलनात्मक राजनीति की उपयोगिता का प्रश्न राजनीति यथार्थ के संबंध में हमारी समझ को बढ़ाने में है और इसकी उपयोगिता और प्रासंगिकता से, यानी हमारी समझ को बढ़ाने में है, ठीक है। और इसका उद्देश्य जानकारी प्राप्त करना है कि यथार्थ को समझने के लिए तुलनात्मक अध्ययन हमारी किस प्रकार सहायता करता है, यथार्थ को जो रियल टाइम में है उसको समझने के लिए तुलनात्मक अध्ययन हमारी सहायता किस प्रकार करता है। प्रथम एवं सर्वाधिक महत्वपूर्ण हमें ध्यान में रखना होगा कि राजनीतिक व्यवहार सभी मनुष्यों के लिए सामान्य है और विश्व भर में इसकी अभिव्यक्ति अनेक विधियों और अनेक सामाजिक संस्थाओं के रूप में होती है। तो ये कहा जा सकता है कि संबंधित और समानांतर रूप से भिन्न राजनीतिक व्यवहार और प्रतिमानों की समझ स्वयं राजनीति के बारे में हमारी समझ एक समझ का एक अभिन्न हिस्सा है। तो तुलनात्मक उपयोगिता का मतलब क्या हो गया, हमारी समझ को बढ़ाना और जानकारी प्राप्त करना है, ठीक है, यथार्थ को समझ सके तुलनात्मक राजनीति में, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे कुछ और भी है क्या?
ठीक है, चलिए सारांश आ गया यहाँ पे, ठीक है ना। अब हम आ गए हैं यहाँ पर दूसरे उसमें नागरिक समाज। इस शब्द के विवादास्पद अर्थ कुल मिलाकर यह इसे एक देश के जीवन का हिस्सा माना जाता है, जो ना तो सरकार है और ना ही अर्थव्यवस्था है, बल्कि वह क्षेत्र जिसके भीतर हित समूह, राजनीतिक दल, व्यक्ति राजनीतिक रूप से सभी एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, तो राजनीतिक समाज हो जाता है, ठीक है ना। ओके, नौ उदारवाद हो सकता है टिप्पणी के लिए आ जाए। शास्त्रीय उदारवाद का एक उन्नत रूप जिसमें राजनीतिक अर्थव्यवस्था, बाजारी व्यक्तिवाद और न्यूनतम राज नियंत्रणवाद संकेंद्रित होता है, ठीक है ना। चलिए अब हम सेकंड यूनिट यहाँ पर ले लेते हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है, जो क्वेश्चंस दिए गए थे उनके यहाँ पे आंसर दिए हुए हैं। चलिए मैं आपको क्वेश्चन दिखा देती हूँ कि यहाँ पे एक क्वेश्चन था जो अभी मैं जस्ट देख के आई थी, मुझे वो क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट लगा भी था। ओके, उन्नीसवीं और बीसवीं शताब्दी का एक क्वेश्चन था, या बीसवीं शताब्दी में तुलनात्मक राजनीति के विकास की रूपरेखा का वर्णन प्रस्तुत करें, जिसमें स्पष्ट करें कि द्वितीय विश्व युद्ध से पूर्व और उसके पश्चात के बाद की विशेषताएं हम लोग ये पढ़ चुके हैं। विकासवाद और उसकी समालोचना ये भी पढ़ चुके हैं। बीसवीं सदी के उत्तरार्ध की गतिविधियां क्या हैं, थ्री नंबर का है, तो इसका आंसर सभी जो क्वेश्चन उसमें दिए हुए हैं उन सभी के आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये है यहाँ पे ये दिया हुआ, ठीक है ना। तो वीडियो को पॉज करके आप इसे देख लीजिएगा, राइट। चलिए, तुलनात्मक राजनीति विश्लेषण की विधियां क्या क्या है, ठीक है। तो प्रस्तावना, तुलना क्या है, हम तो पहले भी देख चुके हैं कि तुलना क्या है, तुलनात्मक राजनीति क्या है। तो हमने देखा कि तुलना जो होती है हमारे दैनिक जीवन की हिस्सा होती है, परंतु इनमें से हम में से कोई भी शून्य स्थान में नहीं जीता, यानी हमारे दैनिक जीवन को असंख्य अन्य जीवन आड़े तिरछे काटते हैं, ठीक है। और हमारे परिवेश के बारे में हमारे अनुभव पर्यवेक्षण दूसरों के अनुभव पर्यवेक्षण द्वारा कई तरीकों से निर्मित और प्रभावित होते हैं, यानी हम एक दूसरे से प्रभावित होते हैं। तो हमारे द्वारा समीप के विश्व का पर्यवेक्षण यह दर्शाएगा कि लोग और घटनाएं संबंधों के एक जाल तंत्र में जुड़े हुए हैं, यानी कि हमारे जो पास के विश्व हैं, यानी देश जो हैं, और ये संबंध घनिष्ठ या भावात्मक रूप से भी हो सकते हैं। एक परिवार के भीतर हमारे दैनिक जीवन के दौरान जैसे जाल तंत्र का विस्तार होता है, तो व्यवसाय हमारे कार्य के स्थल हो जाते हैं। अभिव्यक्ति हम जिस बस में यात्रा करते हैं उसमें हमारे सहयात्रियों के साथ हो जाती है, परंतु ये संबंध या जो नियमितता, प्रतिमान या दैनिकता को दर्शा सकते हैं। तो उदाहरण के लिए बस का दैनिक मार्ग, फिर उसके प्रस्थान और आगमन के समय इत्यादि कि एक बस जो होती है डेली क्या करती है, अपना जीवन तय करती है, एक जगह से चलती है, फिर उस जगह पे जाती है जहाँ पर रुकना होता है रुकती है, फिर आ जाती है जहाँ से चलती है। तो यहाँ उद्देश्य से दर्शाना है हालांकि प्रत्येक व्यक्ति को विशेष दिनचर्या होता है, मतलब हर एक व्यक्ति का अपना एक दिनचर्या होता है जो वो करता है, और वही समांतर रूप से एक संचय या समुद्रित प्रभाव होता है। तो जहां ऐसे अनेक व्यक्तियों को इससे मिलती जुलती दिनचर्या को अपनाते हुए देखा जा सकता है, तो इन व्यक्तियों के जीवन में नियमितता एक प्रतिमान होता है जो उसकी समानता की दृष्टि से तुलनीय होता है, ठीक है।
तो अब अगर हम समानताओं को समायोजित करें, संयोजित करें और अनियमितताओं या विषमताओं को भी आसानी से पहचाना जा सकता है। तो जीवन की परिस्थितियों में समानताएँ, विभिन्नताओं का छानबान करने, छानबीन करने और समानताओं समानताओं, विषमताओं दोनों की व्याख्याएँ की जा सकती है। तो हमारे जीवन में समानताएँ, विषमताएँ चलती रहती हैं, हम एक दूसरे से प्रभावित होते रहते हैं और जब समानताएँ, विषमताएँ होती हैं तो इनको हम, क्योंकि अगर तुलना करना यानी नियमित होता है, जो दिनचर्या हम करते हैं, हम जो भी एक नियमित प्रतिमान होता है कि हमें एक दिन में ये काम हम करते ही हैं, ठीक है, तो हमारा नियमित एक प्रतिमान हो जाता है। अब जो उसकी समाज, वो हमारा क्या हो जाता है, प्रतिमान एक तुलनीय हो जाता है, तुलना हम करते हैं तो वहां पे हम समानता और संयोजित का दोनों काम करते हैं, तो वहीं पे हमें अनियमितता और विषमताएं भी देखने को मिलती हैं। तो जब ये सभी चीजें एक साथ में आ जाती हैं तो यहाँ पे समानताओं और विभिन्नताओं की छानबीन की जाती है, समानताओं और विषमताएं जो होती हैं उन दोनों की व्याख्याएं की जाती हैं। तो तुलना होती है ना, तुलना किस रूप में होती है, अच्छे में या बुरे में, समानता या विषमता में की जाती है, ठीक है ना। अब एक इसे उदाहरण के द्वारा स्पष्ट कर लेते हैं कि एक आवासीय कॉलोनी की कल्पना करें जिसके अधिकांश पुरुष निवासी प्रातः आठ बजे एक चार्टर बस में काम पर जाते हैं, सभी पुरुष, और शाम छह बजे लौटते हैं। अब कुछ निवासी सुबह नौ बजे अपनी कार से जाते हैं और शाम पांच बजे लौटते हैं। इस प्रकार मोटे तौर पर कॉलोनी के निवासियों के दो समूह हो गए जो व्यवहार के दो प्रकार के प्रतिमानों का प्रदर्शन करते हैं। एक सुबह आठ बजे जाते हैं चार्टर बस से और एक जो है सुबह नौ बजे अपनी कार से जाते हैं। तो प्रत्येक समूह के भीतर समानताओं और दोनों समूह के बीच विषमताओं, इन दोनों के लिए व्याख्या पाई जा सकती है, ठीक है ना। तो समानता क्या हो गई कि काम पे दोनों जा रहे हैं, ठीक है ना, लेकिन विषमता विषमताएं क्या हो गई कि एक चार्टर बस से जा रहे हैं कुछ लोग, तो कुछ लोग अपनी कार से जा रहे हैं, और वही लौटने का टाइम भी अलग अलग हो गया। तो स्थितियों की समानताओं में समरूपता के लिए व्याख्याएं मिलती हैं और समूहों के बीच अनियमितता या विषमताओं की व्याख्या उन परिस्थितियों की अनुपस्थिति के रूप में देखी जा सकती है जो एक समूह में समानता की अनुमति देती है, ठीक है। जैसे कि उदाहरण में हमने पाया ना कि व्यक्ति बस से यात्रा करते हैं, उनके बीच चार्टर बस में अपने दफ्तरों को जाने के अलावा और भी कई सामान्य बातें हैं, जैसे एक ही दफ्तर में कार्य करना, निजी वाहनों का अभाव, दफ्तर में लगभग एक जैसे पद ओहदा, एक ही मार्ग पर दफ्तरों का ठिकाना इत्यादि होना। जो अपनी कारों से यात्रा करते हैं वे भी अपने समूह के अंदर स्थितियों की समानताओं का प्रदर्शन करेंगे। तो जो एक साथ जो है बस में जाते हैं तो हंड्रेड परसेंट वो एक ही साथ में कहीं एक ही ऑफिस में काम कर रहे होंगे, एक ही पोस्ट में हो रहे होंगे, अब एक ही जगह से जा रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है। तो कुछ समानताएं और कुछ विषमताएं हैं। तो समूहों के बीच विभिन्न प्रतिमानों की व्याख्या उन परिस्थितियों के अनुपस्थित के रूप में की जाती है जो दो समूहों में समानताओं की अनुमति देती है, ठीक है ना। मतलब कार समूह वाले निवासी विभिन्न दफ्तर को जा रहे होंगे जो उसी बस मार्ग पर नहीं आते हैं, क्योंकि वो अपने कार से जा रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट उनका जो रास्ता होगा वो अलग होगा। वे एकमात्र लोग हो सकते हैं जिनके पास कारें हैं, ये भी रीजन है, और उनके दफ्तर में उनका और ऊँचा ओहदा हो सकता है, इसलिए वो कार से जा रहे हैं ताकि पेट्रोल का खर्चा वहन कर सकते हैं, बस सस्ती होगी। तो बहुत सारी यहाँ पे समानताएँ और विषमताएँ देखने को मिल जाएँगी। तो व्याख्या अनेक हो सकती है, अनेक चरों पर आधारित भी हो सकती है, जाति, लिंग, राजनीतिक विचार आदि पर। तो समानता और विषमताओं के इस पर्यवेक्षण के आधार पर एक कारणात्मक संबंध के रूप में प्रस्ताव रखे जा सकते हैं। जैसे वाहन चलाकर काम पर जाने वाले पुरुष, महिलाएँ ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि उनके कार के स्थान के लिए चार्टर बसें नहीं जाती हैं। ये क्या हो सकती है? ये विषमता है, विषमा, आप उसमें विषमता में ले सकते हैं, विषमता में ले सकते हैं इसको, ठीक है। अथवा निजी वाहनों के मालिक महिला या पुरुष अपने ऑफिस अपने वाहन जाएँगे और इस बात की संभावना ज्यादा है कि उन लोगों की तुलना में जिनके पास वाहन नहीं है, उच्च वर्गीय महिलाओं के अपने कार्यस्थान तक वाहन चलाकर जाने की संभावना अधिक है। तो इस तरह से हम यहाँ पर देख सकते हैं कि विषमता और समानता में क्या अंतर पाया जाता है, ठीक है, ओके राइट। तो दो चीजें यहाँ पर हमें तुलना में देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। अब क्या देख लेते हैं, तो ये हमने अभी देखा कि सॉरी उद्देश्य और उद्देश्य में हमने देखा कि जो तुलनात्मक राजनीति होती है, जो तुलना होती है वो क्या कहलाती है, ठीक है। तुलना हमने देखा किस तरह से तुलना की जाती है। पद्धति पर कुछ विचार इंपॉर्टेंट नहीं है ये, ठीक है। तो एक तुलना किस तरह से की जाती है वो हमने देखा कि पद्धति क्या है। आपके विचार में पद्धति का अनुसंधान का एक महत्वपूर्ण हिस्सा क्यों है, तो इसका क्वेश्चन हम नीचे ले लें, ठीक है। इसका क्वेश्चन हम नीचे ले लेंगे, आंसर हम इसका नीचे ले लेंगे। तो या एक काम कर सकते हैं कि जो इसमें क्वेश्चन दिए हुए हैं उनका हम उनको लें और उनके आंसर आपको बता दें। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन है, सामाजिक वैज्ञानिक अनुसंधान के उद्देश्यों की पूर्ति में तुलनाएँ कैसे सहायक होती हैं, तो इनके जो आंसर है आपको नीचे मिल जाएँगे। हाँ, तुलना की पद्धतियाँ देख लीजिए, इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है ना। जैसे प्रयोगात्मक पद्धति हो गई, तो प्रयोगात्मक पद्धति का समाज शास्त्रों में सीमित उपयोग है, फिर भी वे मॉडल या प्रतिमान उपलब्ध कराती हैं, करती हैं और जिस प्रकार अनेक तुलनावादी अपने अध्ययनों को आधारित करने की इच्छा रखते हैं। सरल शब्दों में प्रयोगात्मक पद्धति दो स्थितियों के बीच एक कारणात्मक संबंध स्थापित करती है, ठीक है। यानी प्रयोगात्मक पद्धति जब दो स्थितियाँ होती हैं, क्षमता और विषमता मान लीजिए हो गई, दो स्थिति हो गई, तो उनके बीच में एक कारण का संबंध स्थापित करती है और परीक्षण का लक्ष्य सिद्ध करना है कि एक स्थिति दूसरी स्थिति को उत्पन्न करती है या दूसरी स्थिति को एक निश्चित तरीके से प्रभावित करती है, ठीक है। तो उदाहरण के लिए यदि कोई इसका अध्ययन व्याख्या करना चाहे कि एक विशाल समूह समायोजन में बच्चों में अंग्रेजी में उनके अभिव्यक्ति की योग्यता की दृष्टि में अंतर क्यों है, तो अनेक कारकों को इस क्षमता को प्रभावित करते हुए, यानी अनेक कारक हो सकते हैं, यानी सामाजिक पृष्ठभूमि हो सकता है कि बच्चों की अंग्रेजी क्यों अलग अलग है, भाषा में निपुणता हो सकता है, हो सकता है कुछ बच्चों की जो लैंग्वेज है वो स्पोकन इंग्लिश है वो बहुत अच्छी होगी, परिवेश से सुपरिचित इत्यादि हो सकता है, ठीक है। तो अन्वेषक इन सभी कारकों के प्रभाव का अध्ययन करता है और इनमें से किसी एक या अनेक, एक या कारकों के सम्मिश्रण का भी, तो एक या उससे अधिक कारकों का भी अध्ययन कर सकता है। तो कोई भी स्थिति यदि होती है, कोई भी प्रॉब्लम होता है तो उसमें अध्ययन किया जाता है, ठीक है। फिर उन स्थिति कारकों को अलग किया जाता है जिसके प्रभाव का अध्ययन करना चाहता है और इसके परिणाम स्वरूप प्रत्येक स्थिति की भूमिका को सुनिश्चित करता है। और जिस स्थिति के प्रभाव को मापना है और जो अन्वेषक द्वारा संचालित किया जाता है वह स्वतंत्र चर है, यानी सामाजिक पृष्ठभूमि इत्यादि। तो वह स्थिति जिस पर प्रभाव का अध्ययन किया जाना है वह इस समय आश्रित चर है, अतः अभिव्यक्ति की योग्यता पर है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका प्रयोगात्मक पद्धति। अब केस स्टडी, केस स्टडी क्या कहलाता है? तो देखिए केस स्टडी जैसा कि नाम संकेत देता है, एक एकल केस यानी मामला हो गया, तो इसका गहराई से अध्ययन करते हैं। इस अर्थ में पद्धति अपने आप में पूरी तरह से तुलनात्मक नहीं है। यह डेटा यानी आंकड़े उपलब्ध करती है, चाहे एकल केस हो या मामले हो, जो सामान्य पर्यवेक्षण का आधार बन सकता है, ठीक है। और इन पर्यवेक्षणों का प्रयोग अन्य केस के साथ तुलना करने के लिए और व्याख्यान करने के लिए किया जाता है। तो केस स्टडी फिर भी एक असंगत तरीके से विशिष्टता या जिन्हें सॉरी विपथमागामी कहा जाता है, ठीक है, या असामान्य केस उस पर बल देता है, दे सकता है। तो उदाहरण के लिए तुलनावादियों ने प्रकृति, तुलनावादियों की प्रकृति हो सकती है कि ऐसे प्रश्नों का अनुसंधान करें, खोज करें कि संयुक्त राज्य अमेरिका में एक समाजवादी दल क्यों नहीं, बजाय इसके कि अधिकांश पश्चिमी लोकतंत्र सहित स्वीडन में यह दल क्यों है। मतलब जहां जो चीज है उसकी खोज ना की जाए, बल्कि जो चीज जहां पे नहीं है उसका कारण उसकी खोज की जाए, ठीक है ना। तो ये कहलाता है केस स्टडी, ठीक है। अब फिर इसमें भी वही चीज आती है कि दोनों अध्ययनों की बुनियाद में कुलीन तंत्र, लोकतंत्र, असमानता समानता की ओर होता है। तो आप जब यहाँ पे तुलनात्मक अध्ययन पढ़ेंगे, तुलना करेंगे, तो आपको समानता और असमानता दो चीजें हंड्रेड परसेंट मिलेंगी। सांख्यिकी पद्धति क्या है? तो सांख्यिकी पद्धति वर्गों और चरों का प्रयोग करती है जो मात्रात्मक है और जिसका प्रतिनिधित्व अंकों संख्या द्वारा किया जाता है। उदाहरण के लिए मतदान प्रतिमान, सार्वजनिक व्यय, राजनीतिक दल, कुल मतदान, शहरीकरण, जनसंख्या आदि। तो सीधी सी बात है, सांख्यिकी है तो सांख्यिकी को हम मात्रात्मक यानी संख्या के द्वारा ही उसको हम क्या कर सकते हैं, प्रतिबिंबित कर सकते हैं, उसको प्रदर्शित कर सकते हैं। तो उदाहरण के लिए कुल मतदान, आयु वर्गों की संख्या, आयु वर्गों की सांख्यिकी तालिकाओं के विश्लेषण के माध्यम से आयु और राजनीतिक सहभागिता के बीच का संबंध का अध्ययन किया जा सकता है, ठीक है ना। तो ये हमने देख लिया ऐतिहासिक पद्धति। ऐतिहासिक पद्धति को अन्य पद्धतियों से इस प्रकार अलग किया जा सकता है कि वह कारणात्मक या कारण संबंधी व्याख्यानों को खोजता है और जो ऐतिहासिक दृष्टि से संवेदनशील भी होता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट इसमें तुलनात्मक पद्धति के प्रकार हो सकता है कि तुलनात्मक पद्धति के कौन कौन से प्रकार है, तो ठीक है।
प्रयोगात्मक पद्धति सबसे शुरू में हमने पढ़ा था कि प्रयोगात्मक पद्धति क्या है, ठीक है। तो इसी तरह के आपसे इसमें क्वेश्चन पूछे जाएँगे, ठीक है। अब इसमें जो क्वेश्चन दिए गए थे उनके आंसर भी आपको यहाँ पे मिल जाएँगे। जो पहला क्वेश्चन था उसका आंसर ये यहाँ पे आपको है, ठीक है, तुलनात्मक राजनीति के बारे में। फिर दूसरा जो क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर यहाँ पे है कि तुलना के साथ अध्ययन सामाजिक वैज्ञानिक अनुसंधान में विशाल महत्व प्रदान करता है, ठीक है। तीसरा जो क्वेश्चन था उसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है। तो कोशिश करूंगी कि जब आपकी पूरी यूनिट फिनिश्ड हो जाए तो इसके बाद एक वीडियो लेके आऊँ जो इसमें क्वेश्चन दिए हुए हैं उन्हीं के आंसर मैं आपको दिखाऊं, ठीक है। तो ये यूनिट फर्स्ट यानी कि ब्लॉक वन जो है आपका फिनिश्ड हो चुका है, ठीक है ना। तुलनात्मक शासन और राजनीति का जो ब्लॉक वन है इसमें टू यूनिट थी, तो दोनों यूनिट यहाँ पर खत्म हो चुकी हैं, ये देखिए, ठीक है ना। तुलनात्मक विश्लेषण प्रकृति क्षेत्र, तुलनात्मक राजनीतिक विश्लेषण की विधियां। अब हम ब्लॉक टू लेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नहीं किया है तो, ठीक है ना। और ग्रुप से जुड़ जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक दिया हुआ है। चलिए फिर टेक केयर, बाय।